ev कार्स अब जैसे जैसे पॉपुलर हो रही हैं, वैसे ही ev कन्वर्जन भी अब लोगों को पसंद आने लगा है। लेकिन इस प्रोसेस में एक ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, वो है बैटरी पैक के महंगे प्राइस की। ev कन्वर्जन के और सभी कंपोनेंट्स इतने ज़्यादा महंगे नहीं हैं, लेकिन ये सिर्फ जो एक बैटरी पैक है वो आपके पूरे ही बजट को खा जाता है। आप जितना बड़ा बैटरी पैक लेंगे उतनी ही ड्राइविंग रेंज ज़्यादा मिलेगी और प्राइस भी ज़्यादा पे करना पड़ेगा। लेकिन इस वीडियो में आपको पता चलेगा ev कन्वर्जन से भी एक काफ़ी सस्ती चीज़ के बारे में, जिसकी कॉस्ट मैक्सिमम 20 से तीस हज़ार के बीच में ही रहने वाली है। और इस किट की जो सेविंग्स है वो जानने के बाद आप शायद ev conversion kit के बारे में सोचेंगे भी नहीं। इसमें आपकी कार के साथ कुछ ज़्यादा बड़े चेंजेस भी नहीं करने होंगे। आपने आज तक CNG kit, LPG kit, hybrid और ev किट के बारे में ज़रूर सुना होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि अब मार्केट में flex fuel conversion kit भी अवेलेबल है, खासकर कार्स के लिए। और जैसा कि आप सभी को पता है कि flex fuel भी आपको जल्दी ही सभी fuel पंप्स के ऊपर देखने के लिए मिलने वाला है। शायद अब आप लोग सोच रहे होंगे कि flex fuel सिर्फ फ्लेक्स कार के अंदर ही चल पाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये fuel भी आपकी कार के अंदर आराम से चल सकता है। बस आपको एक plug and play flex fuel kit को इंस्टॉल करवाना होगा, और जिसका प्रोसीजर सीएनजी किट के इंस्टॉलेशन से भी आसान तो है ही, साथ ही सीएनजी किट से सस्ता भी है। और इस फ्लेक्स किट के इंस्टॉलेशन के बाद आप अपनी कार को flex fuel और पेट्रोल दोनों के ऊपर यूज कर सकते हैं। और flex fuel का जो प्राइस है वो आपको 40 से 45% तक कम ही देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इसको कहीं से भी इंपोर्ट नहीं करना होता है। तो अब आगे जान लेते हैं इस किट के इंस्टॉलेशन प्रोसेस के बारे में। और अगर आपके मन में भी डाउट है कि इस किट के इंस्टॉलेशन के बाद आपकी कार की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी, तो वो भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले आप नीचे वाले सब्सक्राइब बटन को भी जरूर दबा सकते हैं। Flex fuel conversion kit में आपको सबसे पहले एक मेन यूनिट देखने के लिए मिलेगी, जो सीधा ही आपकी कार के इंजेक्टर्स और ईसीयू से कनेक्ट हो जाएगी, जो कार के इंजेक्टर्स को इथेनॉल के ऊपर रन कराने में हेल्प करने वाली है, क्योंकि आपके ईसीयू को डिजाइन किया गया है सिर्फ पेट्रोल के साथ में कार को चलाने के लिए। लेकिन ये मेन यूनिट आपकी कार के इंजेक्टर्स की पावर को और ज्यादा बढ़ाएगी, जिससे आपको अच्छी पावर के साथ ही अच्छा माइलेज भी मिलेगा। दूसरा, इस किट में आपको कई सारे सेंसर्स भी देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला सेंसर है एथेनॉल सेंसर, जो आपकी कार के पेट्रोल टैंक के साथ अटैच हो जाएगा। और वो सेंसर मेन यूनिट को बताएगा कि कार के टैंक में कितना एथेनॉल है और कितना पेट्रोल है, जिससे आपकी कार का जो fuel सिस्टम है वो एकदम सेफ रहेगा। दूसरा सेंसर है टेम्परेचर सेंसर, जो आपकी कार को हेल्प करेगा कोल्ड स्टार्ट में। अगर इनकेस इंजन का टेम्परेचर काफी कम होता है, तब ये सेंसर आपकी कार की fuel सप्लाई और एयर सप्लाई को बढ़ा देगा, जिसके बाद आपकी कार आराम से स्टार्ट हो जाएगी। अब लास्ट जो सेंसर है वो आपकी कार के ऑक्सीजन सेंसर के साथ में अटैच रहता है, जो मेन यूनिट को ये बताता है कि इंजन इथेनॉल का यूज ठीक से कर रहा है या फिर नहीं। और ये सेंसर आपकी कार की परफॉर्मेंस और माइलेज दोनों को ही बढ़ाता है। जो कार्स आपकी 1.2 लीटर इंजन से नीचे वाली हैं, उनके साथ आपको शायद परफॉर्मेंस में कोई भी बदलाव देखने के लिए नहीं मिलेगा। लेकिन जो कार्स हायर सीसी सेगमेंट में है, उनके साथ आपको पावर लैग फील हो सकता है। इसके लिए आपको बस थोड़े से बेटर ऑक्टेन रेटिंग वाले flex fuel को यूज करना है, जिसके बाद कार की जो पावर है वो आपको पेट्रोल से भी ज्यादा देखने के लिए मिलेगी। तो flex fuel किट के बारे में जानने के बाद अब आप ये खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपके लिए flex fuel किट बेटर रहेगी या फिर ev conversion kit. तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।